पार्थी भित्र उठेको असंतुष्टिको आवाज दे आतिये का नेकपा माववादी केद्र का अध्यक्षिय पुष्प कमल दाहाल प्रचंडले, मंगलबार प्रतिनिधी सभा वैटक मा त्यो कुंठा सवै पोखे. नेकई आक्रोसित्र कठोर सब्दहर को सहयोग लियेर प्रतिनिधी सभा मा प्रस्तुद भाय का प्रचंडले, आफनों पार्थी आफु स्वैम को बचाव गर दे, प्रधानमंत्री केपी सर्मा ओली माती आरोप को बवचार नहीं करे. आफनों मंतव्यको लामो समय नेपाल विद्युत प्रादिकरण का कार्यकारी निर्देशक कुल्मान गिसिंग को बचाव मा लागे का अध्यक्षे प्रचंडले, सरकार माफिया को भर्यांग टेकेर व्यापारी को बचाव मा लागे को आरोप लगाए. गिसिंग लाए छोये आउने विपत्ती प्रती सचे थुना चेतावनी दिदेई उनले विद्युत को बाकी वक्योता उठावन न दिन प्रधानमंत्री केपी सर्मा ओली लागी परेको दावी करे. लोट सेडिं को बेला को डेडिकेटेड़ ट्रंक लाइन को बील को बिबाद मा प्रधानमंत्री रोष्टम मा उबिनू भयो, कडारूप मा उबिनू भयो, तर जशका पच्छे मा जशरी उबिनू भयो, क्यो देखेर शिंगो देश इस्तबद भायो. यही रोष्टम बाट मैले योपनी बनेगो थी कि सरकार सुषाचन तर्शियर बनेगो सुषाचन को ब्येग लाए रोकन आफो रा आपना हरु जोगाउन रा जोगी न बनेगो सत्ता गुमायपची दोस्त्रो प्रतक प्रतिनिधी सभालाई सम्भोधन गरेका अध्यक्षे प्रचंडले येस बीच माँ पार्टी वित्र चरको असंतुष्टी को सामना गरेका थी आफनो नेत्रितो को विकल्पको बारेमा समेद पार्टी वित्र बहस सुरुभाय पची आथियका प्रचंडले सत्ता यात्रा को क्रमा आफुले कहिले कसेले धोखा नदिये को जिकिर समेद गरेका थी इतियास का ब्धियार्थियरुपने शुन्नोस यो देशको इतियास माँ सत्ता को वित्रान को राजनेतिकी सम्झावता केवल एक पठक मात्र पालना बहाया को छो केबल एक पटक रा केबल एक भेक्टिले मात्र पालाना गरेगो छा मा यो सम्मानित रोष्टम बाट गौरफ साथ भन्ना सवतु त्यो भेक्टि पुष्वा कमल दाल प्रचंड नहीं हो नेकपा एमालेर प्रधानमत्री ओली मात्री कठोर रूप मा पेश भाय का अद्देख्षे प्रचंड ले बांगलादेश को उदाहरान तिदे सरकारलाई दोई तिहाई को चूरी फूरी न देखाऊन चेतावडी दिये विधी मेचेर अगी बड़े आउने संकट कठोर हुने भंदै उनले जो सरकार भय का मुलुक दुबाउने कांड हरू ढाक्छोब गर्न बनेको आरोप लगाए नया सरकार आयो क्ये गरेव इजोत्ती कांड को चान्मेन गरी रह का प्रहरी अधिकरित माथिले चान्मेन चुरू गरेव यशरी शुरू भयो दुई तिहाई को सुषाच नककली भुटानी सनार्थी कांड लाइ साम्चुम पार्न र अरू अपरादियोर ला जोगाउन सरकार जे गर्दै छो मेरो विचार मात्यो खतर्नाक्छो गांग्रेस एमाले का साथियोर लाइ यह रोष्टम बात मेरो अनुरोच छो नककली सनार्थी कांड न तपाहर ले करकाला जोगाउन और उन्मुक्ति दिना मिलने सामान ने अपराद बिलकुल होई न यसलिए अंतराह्टिय जगत में नेपाल को कानुनी नईतिक राजनेतिक र सामाजिक प्रतिस्ताने दुलोपिठो पारे को ज़ आफुले विगतमा गरेको सबै आलोचित कारिया हरू सरकने प्रयासगरे का प्रचन्ड ले प्रधानमत्री ओलिलाई गिरी बंदु टी स्टेट का बारे मा भाय को नितिक निरनाय सच्च्याउन समेत चुनोति दिये। सरकार एक सय दिन नपुग देई माफिया को कब जामा पुगे को भंदेई पाईला पाईला मा यो सरकार को खबरदारी गरने भनाई पनी प्रचन्ड को थिय।